नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Rajasthan, Chhattisgarh और मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव भारतीय जनता पार्टी के लिए इतना ज़रूरी है कि अब वो यहाँ पर दांव पेच आजमाने शुरू कर चुकी हैं। भारतीय जनता पार्टी अभी तक मध्य प्रदेश में शांत थी, राजस्थान में शांत थी और राजस्थान और मध्य प्रदेश की बात करें तो कांग्रेस वहां पर अपना दमखम दिखाती हुई नजर आ रही थी। मध्य प्रदेश में प्रियंका गांधी वाड्रा और राजस्थान में यहाँ पर एक तरीके से सचिन पायलट को बड़ी जिम्मेदारी सौंपना और सचिन पायलट की नाराजगी को खत्म करना यहाँ पर कांग्रेस का एक बड़ा दायित्व सामने आया था और एक बड़ी जिम्मेदारी देखी जा रही थी। लेकिन ऐसे में देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी उस वक्त कोई बड़ा कदम उठाती हुई नजर नहीं आई, बिल्कुल शांत थी। चुनाव प्रचार भी हो रहे थे तो सिर्फ मामूली से देखे जा रहे थे। लेकिन अब मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने एक बड़ा कदम उठाया। वो कदम हुआ कि केंद्रीय मंत्री, सांसद और यहाँ पर एक तरीके से विधायकी का चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे। जो अभी तक चुनाव नहीं लड़े उन्हें भी टिकट दिया जा रहा है, जो अभी तक उम्मीद गंवाए बैठे थे उन्हें भी टिकट दिया गया। ऐसे में मध्य प्रदेश में बात करें तो यहाँ पर कैलाश विजयवर्गीय को जो टिकट दिया गया, यहाँ पर वो हैरान नजर आए और सीधे तौर पर कहा कि मैं चुनाव लड़ना नहीं चाहता हूँ, मुझे भारतीय जनता पार्टी ने जिम्मेदारी तो दी लेकिन मैं चुनाव लड़ने लायक नहीं हूँ, मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, ऐसी बातें कहते हुए नजर आए। यानी कि भारतीय जनता पार्टी को लेकर देखा जाए तो बिना सोचे समझे और बिना अपने ही सांसद मंत्रियों से सलाह मशवरा किए ये फैसला ले लिया और उसके बाद इस तरीके के बयान सामने आते हुए नजर आए। वहीं ये देखा जा रहा है कि राजस्थान में भी मध्य प्रदेश का मॉडल अपनाया जाएगा, यहाँ पर भी वही चीज़ें लागू की जाएंगी जो मध्य प्रदेश में लागू की जा रही थी। मध्य प्रदेश में तमाम लोगों को उतारा गया लेकिन सिंधिया को यहाँ पर तवज्जो तब भी नहीं दिया गया जो तवज्जो यहाँ पर तमाम और मंत्रियों को दिया जा रहा था। ऐसे में नाम शामिल होते हैं, नाम सामने आते हैं तो यहाँ पर वाकई हकीकत पता चलती है मध्य प्रदेश में। वही हकीकत यहाँ पर आपको राजस्थान में भी बता दें। यहाँ पर जिन केंद्रीय मंत्रियों और सांसदों को bjp लड़ा रही है उनमें सीधे तौर पर जो नाम सामने आ रहे हैं तो एक तो कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल का नाम सामने आ रहा है, केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत का नाम सामने आ रहा है, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला का नाम भी देखा गया है और यहाँ पर केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री कैलाश चौधरी, सांसद जयवर्धन का यहाँ पर भी नाम सामने आया, राज्यवर्धन सिंह राठौर का नाम भी सामने आया है। यहाँ पर तमाम सांसदों के नाम सामने आए हैं, सांसद सुखबीर सिंह यहाँ पर हैं। लेकिन ऐसे में देखा जाए तो राजस्थान में vasundhara raje को भी अभी एक तरीके से बड़ी जिम्मेदारी नहीं सौंपी गई है। राजस्थान में भी vasundhara raje को एक तरीके से दरकिनार किया जा रहा है जैसे मध्य प्रदेश में देखा गया था। अब ऐसे में यहाँ पर देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी ने मध्य प्रदेश में तीन केंद्रीय मंत्रियों को उतारा, सिर्फ मात्र तीन केंद्रीय मंत्रियों को और सात सांसदों को और एक पार्टी महासचिव को यहाँ पर विधायकी के चुनाव के लिए उतारा गया, जिसमें विजयवर्गीय साफ तौर पर नजर आए, दिग्विजय सिंह नजर आए, लेकिन यहाँ पर इनको जो उतारा गया यही इनके लिए मुश्किलें खड़ी करते हुए नजर आए। अब ऐसे में राजस्थान में भी यही देखने को मिल रहा है, vasundhara raje को बड़ी जिम्मेदारी ना मिलना। अब ऐसे में इस मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय बनती है कि क्या ये रणनीति भारतीय जनता पार्टी पर ही भारी पड़ती हुई नजर आएगी? क्या है आपकी राय, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।